Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे kyphosis के बारे में कि kyphosis कंडीशन क्या होती है, इसके टाइप्स कितने होते हैं, इसका डायग्नोसिस कैसे किया जाता है, साथ ही आपको बताएंगे kyphosis कंडीशन के Physiotherapy Treatment के बारे में। तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, kyphosis एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारी जो अपर स्पाइन है उसके अंदर एक्सेसिव कर्वेचर आपको देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आपको राउंडेड और हंच्ड बैक देखने को मिलती है। अब बात करते हैं कि kyphosis कितने टाइप्स का होता है। kyphosis तीन टाइप का होता है, जिसमें पहला होता है postural kyphosis, दूसरा होता है आपका शेयरमैन्स kyphosis और तीसरा होता है कॉन्जेनाइटल kyphosis. जो postural kyphosis है वो बहुत ही ज़्यादा कॉमन होता है। ये बेसिकली आपको एडोलेसेंस एज में देखने को मिलता है। दूसरा होता है शेयरमैन kyphosis. बेसिकली ये टीनेज एज के अंदर आपको देखने को मिलता है, टीनेजर्स में आपको देखने को मिलता है। ये होता है आपके जो एबनॉर्मल ग्रोथ होती है वर्टिब्रा की, उसकी वजह से आपको देखने को मिलता है शेयरमैन kyphosis. दोस्तों, तीसरा जो लास्ट टाइप है kyphosis का वो होता है कॉन्जेनाइटल kyphosis. बेसिकली ये आपको at the time of birth देखने को मिलता है। स्पाइनल एबनॉर्मलिटीज़ की वजह से ये kyphosis आपको देखने को मिलता है। अब बात करते हैं दोस्तों इसका डायग्नोसिस कैसे किया जाता है। दोस्तों, पहले डॉक्टर्स आपका फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं, आपके स्पाइन का कर्वेचर पता करते हैं कि आपका स्पाइन कितना डिग्री तक मुड़ा हुआ है। साथ ही आपके स्पाइन का रेंज ऑफ मोशन असेस करते हैं डॉक्टर्स, और आपके जो स्पाइन की जो कर्वेचर है वो कितनी डिग्री का है उससे इसकी सीवियरिटी का पता लगाया जाता है। साथ ही कुछ इमेजिंग टेस्ट करवाने के लिए, रेडियोलॉजिकल इमेजिंग टेस्ट करवाने के लिए डॉक्टर्स आपको कहते हैं, जिसमें एक्सरे जो है वो सबसे ज़्यादा कॉमन होता है। एक्सरे के अंदर डॉक्टर्स आपके स्पाइन कितने डिग्री तक मुड़ी हुई है वो देखते हैं, पर ज़्यादा एडिशनल अगर कुछ चीज़ें डॉक्टर को पता करनी है या आपकी स्पाइन को ज़्यादा अच्छी तरीके से स्टडी करना है तो वो आपको MRI और CT करवाने के लिए भी कह सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि इसका Physiotherapy Treatment किस तरीके से किया जाता है। डॉक्टर्स आपकी जो फिजिकल एग्जामिनेशन है वो करने के बाद और आपके रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन करने के बाद डॉक्टर्स आपके posture को असेस करेंगे। तो पहले आपको पोस्चरल करेक्शन एक्सरसाइजेस दी जाएगी ताकि आपकी स्पाइन का posture सही किया जा सके। जितने हद तक वो कर सकते हैं डॉक्टर्स, वो आपके स्पाइन का posture करेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो पोस्चरल करेक्शन के लिए वो आपको अवेयर करते हैं।
दूसरा होता है कि आपको स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी और स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज वो प्रिस्क्राइब करते हैं ताकि जो kyphosis से एसोसिएटेड टाइटनेस है आपके स्पाइन के अंदर या फ्लेक्सिबिलिटी जो रिड्यूस हुई है वो रिगेन की जा सके। तो आपको फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव करने के लिए स्ट्रेचिंग और फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइजेस कराई जाती है। साथ ही आपको कोर स्टेबलाइजेशन दिया जाता है ताकि आपकी कोर को स्टेबलाइज करके आपको सही posture में रखा जा सके। साथ ही आपको ब्रेस भी दिया जाता है। पर कुछ सीवियर कंडीशन में दोस्तों सर्जिकल इंटरवेंशन की भी आवश्यकता होती है, सर्जरी की भी रिक्वायरमेंट होती है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से kyphosis बीमारी का डायग्नोसिस किया जाता है और कुछ इस तरीके से इसका प्रेजेंटेशन होता है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हुई लिंक से आप वो आर्टिकल पढ़ सकते हैं जिसमें हमने kyphosis के बारे में सारी चीज़ आपको बता रखी है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.